Good morning everyone, welcome to civil services study practice set number दस पर आ जाइए UPPSC के लिए। उत्तराखंड PCS की टेस्ट सीरीज भी स्टार्ट कर दी गई है कल से, उसका लाभ उठा सकते हैं आप। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, प्लेलिस्ट बना रखी है। पहला प्रश्न है, ब्रंटलैंड कमीशन का संबंध किससे है? सूक्ष्म उद्योगों के विकास से, मानव तस्करी की समस्या, पर्यावरणीय समस्याओं का अध्ययन या वस्तुओं और सेवाओं का निर्बाध व्यापार। बताइए। Telegram चैनल से जुड़ जाएगा Civil Services Study के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। देखिए, ब्रंटलैंड कमीशन का संबंध है पर्यावरणीय समस्याओं का अध्ययन करना, ठीक है। और लंबे समय तक याद करने के लिए इसको लैंड से, लैंड का मतलब होती है भूमि, और इस ब्रंट को उस ब्रंट से जोड़ो तो उसका मतलब हर्ट, इंजरी, चोट लगना होता है, ठीक है। तो भूमि को चोट लग रही है यानी पर्यावरण की समस्या उत्पन्न हो रही है, इसलिए अध्ययन करना उसका ज़रूरी है। इस तरह से रिलेट करके भी इसको याद कर सकते हो अगर लंबे समय तक रखना है तो। तो संयुक्त राष्ट्र द्वारा वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में विश्व की पर्यावरण समस्याओं के अध्ययन के लिए ब्रंटलैंड कमीशन का गठन किया गया और इस आयोग ने एक रिपोर्ट तैयार की जिसमें धारणीय विकास की परिभाषा के बड़े व्यापक रूप से उदाहरण दिए गए। नंबर टू पर आ जाइए, निम्न में से कौन सी पंचवर्षीय योजना महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी? देखिए, प्रथम पंचवर्षीय योजना तो हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी, मैच करने के लिए पूछ लेता है। और दूसरी पंचवर्षीय योजना आधारित थी महालनोबिस मॉडल पर, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो भारत में दूसरी पंचवर्षीय योजना प्रसिद्ध सांख्यिकीविद प्रशांत चंद्र महालनोबिस के योजना दृष्टिकोण पर आधारित थी और इसी कारण इस पंचवर्षीय योजना को महालनोबिस मॉडल पर आधारित कहा जाता है। नंबर थ्री पर आ जाइए, भारत का पहला कोयला क्वालिटी मैनेजमेंट रिसर्च सेंटर कहाँ स्थापित किया जाएगा? कहाँ स्थापित किया जाएगा? देश का पहला कोयला क्वालिटी मैनेजमेंट रिसर्च ये स्थापित किया जाएगा उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में। तो आईआईटी बीएचयू में नॉर्दर्न कोलफील्ड्स के सहयोग से भारत का पहला है, इसलिए इम्पोर्टेंट है। कोयला गुणवत्ता प्रबंधन और उपयोग अनुसंधान केंद्र यानी coal quality management and utilisation research centre स्थापित किया जाएगा, ठीक है, वाराणसी में। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए, इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न। लैकोलिथ, फैकोलिथ और बैकोल बैथोलिथ के निर्माण का संबंध किससे है? भूकंप से, नदी अपरदन, भूस्खलन, हिमस्खलन या ज्वालामुखी, बताइए।
ज्योग्राफी पढ़ी होगी तो सुने होंगे टर्म लेकोलिथ, फैकोलिथ, बैथोलिथ। एलिमिनेट करें, हिमस्खलन से नहीं है, बताइए किससे। नदी अपरदन से भी नहीं है, बताइए किससे है। भूकंप से भी नहीं है, ये संबंध है ज्वालामुखी से। तो जब ज्वालामुखी लावा भूपटल के भीतर ठंडा हो जाता है तो कई आकृतियों का निर्माण होता है, जैसे कि लैकोलिथ, बैथोलिथ, लेपोलिथ, फैकोलिथ, सिल और डाइक। इनमें से किस शासक ने सुलह कुल की नीति अपनाई थी? किसने अपनाई थी सुलह कुल की नीति? निजामुद्दीन औलिया? नहीं, अकबर ने। तो अकबर ने सार्वभौमिक शांति और भाईचारा बनाए रखने के लिए सुलह कुल की नीति अपनाई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम का फेवरेट, बहुत पूछते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किसे गहपति कहा जाता था? गहपति किसको कहा जाता था? कर अधिकारी नहीं है, महालेखाकार नहीं है, बताइए कौन है। नगर, नर, नगर का प्रधान भी नहीं है, धनी किसान, ऑप्शन नंबर ए। तो गहपति एक पाली भाषा का शब्द है जो धनी किसान के लिए प्रयुक्त होता था, ठीक है। ये लोग वैश्यों की श्रेणी में आते थे। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। भूगोल शब्द का पहली बार जो प्रयोग है वो निम्नलिखित में से किसने किया था? भास्कराचार्य, वराहमिहिर, अरस्तु या इरेटस्थनीज। भूगोल शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था, बताइए किसने? किसने? Eratosthenes, option number A. तो सर्वप्रथम भूगोल शब्द का प्रयोग इरेटोस्थनीज ने किया। ये एक ग्रीक विद्वान थे और यह शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों मूल पृथ्वी और वर्णन से प्राप्त किया गया है और दोनों को एक साथ रखने पर इसका अर्थ बनता है पृथ्वी का वर्णन, ठीक है। इरेटोस्थनीज दो सौ छिहत्तर से एक सौ चौरानवे ईसा पूर्व में। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? इंपॉर्टेंट है प्रश्न। क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध किससे है बताइए, अब बताइए, अब बताइए। ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कमी, ठीक है, सी है इसका आंसर। तो आपको याद हो कि वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में जापान के क्योटो शहर में जलवायु परिवर्तन पर एक संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन हुआ था, जिसमें ग्लोबल वार्मिंग का सामना करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय समझौता हुआ। इस समझौते में औद्योगिकृत राज्यों से ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कमी करने की मांग की गई थी और क्योटो समझौता जो है वर्ष 2005 से प्रभावी हुआ।
क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश के सेवायोजन विभाग की सेवा मित्र योजना का संबंध किससे है? उत्तर प्रदेश के सेवा योजन विभाग की सेवा मित्र योजना संबंधित है युवाओं को रोजगार से। तो उत्तर प्रदेश में कोरोना महामारी के कारण अन्य प्रदेशों से पहुँचे प्रवासी बेरोजगारों के साथ साथ अन्य पढ़े लिखे प्रशिक्षित बेरोजगार हेतु उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा सेवा मित्र ऐप की शुरुआत की गई। इसके माध्यम से बेरोजगार युवा इस एप्लीकेशन पर आवेदन करके रोजगार प्राप्त कर सकते हैं। दसवां प्रश्न है, डीके कर्वे से रिलेटेड डीके कर्वे समिति का संबंध किससे है? किस लिए बनाई गई थी ये डीके कर्वे समिति? बताइए। लघु उद्योगों के विकास से, ठीक है, लघु उद्योगों के विकास से संबंधित है डीके कर्वे समिति। तो वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में ग्राम एवं लघु उद्योग समिति का गठन किया गया, जिसे कर्वे समिति भी कहा जाता था। और इस समिति ने इस बात की संभावना पर विचार किया कि ग्राम विकास को प्रोत्साहित करने के लिए लघु उद्योगों का प्रयोग किया जाए। तो बैंकिंग सेक्टर लगाकर गलत मत कर देना इसको। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। विश्व मस्तिष्क दिवस 2021 की थीम क्या है? विश्व मस्तिष्क दिवस 2021 की थीम क्या है? स्टॉप मल्टीपल स्केलेरोसिस, ठीक है, स्टॉप मल्टीपल स्केलेरोसिस, स्केलेरोसिस। तो 22 जुलाई को विश्व मस्तिष्क दिवस यानी वर्ल्ड ब्रेन डे मनाया जाता है और विश्व मस्तिष्क दिवस 2021 की थीम है स्टॉप मल्टीपल स्केलेरोसिस। तो ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। मार्च 2021 में भारत दक्षिण कोरियाई मैत्री पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया? मार्च 2021 में भारत दक्षिण कोरियाई मैत्री पार्क का उद्घाटन किया गया है कहाँ पर? भारत की राजधानी नई दिल्ली में। तो मार्च 2021 में भारतीय रक्षा मंत्री और उनके दक्षिण कोरियाई समकक्ष ने नई दिल्ली छावनी में आयोजित एक समारोह में भारत दक्षिण कोरियाई मैत्री पार्क का संयुक्त रूप से उद्घाटन किया। तो ऑप्शन नंबर ए सही है, डी सही हुआ ना फिर, ठीक है, डी सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। सितंबर 2021 में पहला हिमालयन फिल्म फेस्टिवल कहाँ आयोजित किया गया? ये इंपॉर्टेंट है प्रश्न, सभी को पता होगा इसका उत्तर। इसका उत्तर है लेह लद्दाख। तो सितंबर 2021 में पहला हिमालयन फिल्म फेस्टिवल 2021 लेह लद्दाख में आयोजित हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। सरदार धाम भवन कहाँ स्थित है? सरदार धाम भवन स्थित है अहमदाबाद में, गुजरात के अहमदाबाद में। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से गुजरात के अहमदाबाद में सरदार धाम भवन का लोकार्पण किया। इसलिए न्यूज़ है, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए, निम्नलिखित में से किस राज्य ने medicine from the sky project का शुभारंभ किया? Medicine from the sky project किसका है? उत्तर प्रदेश की सरकार का नहीं है, उत्तराखंड का भी नहीं है, बताइए गुजरात या तेलंगाना? तेलंगाना। तो हाल ही में तेलंगाना सरकार ने एक महत्वाकांक्षी अर्थात इस प्रकार की पहली पायलट परियोजना मेडिसिन फ्रॉम द स्काई के परीक्षण के लिए 16 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों का चयन किया है। और इस परियोजना में होगा क्या? ड्रोन के माध्यम से दवाओं की डिलीवरी की जाएगी, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 16 पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए इनमें से कौन सा करेक्ट है। विश्व अल्जाइमर दिवस प्रत्येक वर्ष 21 सितंबर को मनाया जाता है और विश्व अल्जाइमर दिवस 2021 की थीम क्या है? डिमेंशिया को जानो, अल्जाइमर्स को जानो, नो डिमेंशिया नो अल्जाइमर। ठीक है, नौ, ये नौ वाला नौ है, ठीक है, नौ वाला नौ नहीं है, करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 17 पर आ जाइए, भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व कहाँ स्थापित किया जा रहा है? इंपॉर्टेंट है, बताइए। पाक की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी या अंडमान और निकोबार द्वीप समूह? डुगोंग जिसको समुद्री गाय भी बोलते हैं, ठीक है, वो एक है सुसु, ठीक है, मतलब डॉल्फिन, उसको गंगा की गाय बोलते हैं। तो ये तमिलनाडु सरकार के द्वारा पाक की खाड़ी में, ठीक है, तमिलनाडु सरकार के द्वारा जो है पाक की खाड़ी में यहाँ है। तो तमिलनाडु सरकार ने पाक की खाड़ी में भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व स्थापित करने की घोषणा की है। प्रतिवर्ष अगर आपको याद हो कि 28 मई को विश्व डुगोंग दिवस मनाया जाता है और डुगोंग को समुद्री गाय के रूप में भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 18 पर आ जाइए, रेखी समिति संबंधित है किससे? रेखी समिति का संबंध किससे है? जनसंख्या नीति से नहीं है, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति से भी नहीं है, नेशनल इनकम से भी नहीं है, इनडायरेक्ट टैक्स है, अप्रत्यक्ष कर से। तो रेखी समिति का संबंध अप्रत्यक्ष कर से है, महालनोबिस समिति का संबंध राष्ट्रीय आय से है, याद रखिएगा। ठीक है, ये जो है ना, ये राष्ट्रीय आय, तो इसका संबंध है महालनोबिस समिति से और रेखी समिति संबंधित है अप्रत्यक्ष कर से। क्वेश्चन नंबर 19 है, इसका आंसर करिए तो जरा। परशुराम कुंड किस राज्य में अवस्थित है? परशुराम कुंड किस राज्य में अवस्थित है? उत्तर प्रदेश में नहीं है, मध्य प्रदेश में नहीं है, उत्तराखंड में भी नहीं है, अरुणाचल प्रदेश। तो परशुराम कुंड तीर्थ स्थल जो है लोहित जिले अरुणाचल प्रदेश में स्थित है और परशुराम कुंड को प्रभु कुठार के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 20 पर आ जाइए। 26 से 29 सितंबर 2021 में भारतीय सेना द्वारा विजय सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन किया गया, कहाँ किया गया? विजय सांस्कृतिक महोत्सव भारत और बांग्लादेश, कलकत्ता में।
ठीक है, पश्चिम बंगाल की राजधानी कलकत्ता। तो 26 से 29 सितंबर 2021 के मध्य विजय सांस्कृतिक महोत्सव 2021 का आयोजन कलकत्ता में किया गया और इस आयोजन का जो उद्देश्य है भारत और बांग्लादेश के बीच सांस्कृतिक संबंधों का प्रदर्शन करना है। तो सी सही है, ठीक है। तो ये ट्वेंटी प्रश्न थे, इसमें जीएस भी थी, इसमें हिस्ट्री भी थी, इसमें ज्योग्राफी भी थी, मतलब जीएस तो थी थी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और करंट अफेयर्स से रिलेटेड इनकी प्रैक्टिस एक बार तो कर ही लीजिएगा। धन्यवाद।